हेलो स्टुडेंट्स विल्कम टू आर चानल लर्निंग नोट बुक आज इस वीडियो में हम क्लास 3 इंग्लिश ग्रामर का चैप्टर आर्टिकल्स पढ़ेंगे इस चैप्टर को हम बहुत ही अच्छे से डिटेल में समझेंगे तो इस वीडियो को एंग तक ज़रूर देखी और अगर आप क्लास 3 इंग्लिश ग्रामर का कोई भी और चैप्टर या कोई छोटा टॉपिक समझना चाते हैं तो हमने अपने चैनल लर्निंग नोट बुक पर क्लास 3 इंग्लिश ग्रामर का पूरा स्लिबस कवर करा हुआ है आप उन वीडियो को भी ज़रूर देखी और जब लर्निंग नोट बुक चैनल के वाटसेप ग्रूप्स और टेलिग्राम ग्रूप्स भी अविलेवल हैं आप उन्हें भी जॉइन कर सकते हैं So let's start with our first topic A and N A and N means one तो A और N का मतलब होता है एक जब हम किसी एक को रैफर करना होता है तो उसके पहले हम या तो A लगाते हैं या N They are placed before one person or one thing तो जैसे मैंने अभी बोला A और N इन में से एक चीज लगती है या तो जब हम किसी एक परसन के बारे में बात कर रहे हैं या किसी एक चीज के बारे में बात कर रहे हैं Let's see some examples ये एक बुक है तो हम बोलेंगे A book A chair A cup An apple An umbrella अब देखें फ्रेंग्स आपको दिख रहा होगा कि कहीं हमने A use करा है और कहीं हमने An use करा है So let's understand कि कहां पे हमें A use करना होता है और कहां An use करना होता है A and An both are used when we mean any person or thing तो जैसे कि अभी हमने पढ़ा कि A और An हम use करते हैं जब हमें किसी एक person की, किसी एक चीज की या किसी एक जगा की या किसी एक animal की बात करनी ठीक है यह तो हमें समझ में आ गया A is used before words with consonant sound अब देखते हैं कि A को हम कहां use करते हैं A को हम use करते हैं उन words से पहले जिन words की starting में consonant sound आ रही हो consonant sound यानि जो vowel sound के नहीं हो, जो vowel sound नहीं हो A, E, I, O, U, इनकी जो sound होती है वो नहीं होनी चाहिए, consonant sound होनी चाहिए जैसे कि A girl, G, G sound आ रही है A boy, B, B sound है इदर boy A story, A glass तो इन सभी words की जो sound है, जो starting की sound है, वो consonant sound है तो उनके पहले हम use करेंगे A ऐसे ही जब हम and की बात करते हैं, तो and is used before words with vowel sound and use होगा उन words से पहले जो जिनकी vowel sound है, जो start हो रहे हैं vowel sound से vowels क्या होते हैं, A, E, I, O, U तो इन पांचों vowels की जो sound होनी चाहिए, जब वो words आ जाते हैं, जब हम use करेंगे an जैसे कि an orange, o, orange and apple, a, apple की sound आ रही ही न, a, तो वो vowel sound है, और देखेंगे examples, an umbrella, अब यू की जो sound होती है, जो vowel है, उसकी sound होती है, a, umbrella and egg, a, E की sound है, a and ice cream, i की sound है, i, ठीक है, तो ये sound होनी चाहिए, इन पांचों की sound आनी चाहिए, जब भी हम an use करेंगे, और जब ये sound नहीं आती, इन पांचों की कोई sound नहीं आती, तो वहाँ हम use करते हैं, a, क्योंकि वो कहलाएगी consonant sound, तो यहाँ पे हम sound की बात करने हैं, students, ये point ज़रूर याद रखी, मैं यहाँ पे आपको अच्छे से समझा दूंगी कि अब मैं बार बार sound पे क्यों stress कर रही हैं, देखिए, ये कुछ words हैं, जो जादा तर students गलत करके आते हैं, तो इनको देखी, पहला है uniform, अब आप uniform से पहले, a लगाएंगे य या an uniform, हम बोलेंगे उसको a uniform, क्यों, क्योंकि जो sound आ रही है, चाहे word you से start हो रहा है, जो एक vowel है, पर इसमें you की sound नहीं आ रही, you की sound मैंने क्या बता ही आपको, क्या होती है you की sound, you की sound होती है a, पर हम इसको बोलते हैं uniform, यानि यहाँ पे consonant sound है, vowel sound नहीं है, uniform, देखिए, इसलिए इससे पहले हम use करते हैं a, a uniform बोलते हैं, an uniform नहीं बोलते, वो बिलकुल गलत होता है, इसलिए मैं stress कर रही हूँ sound पे, और examples बताती हूँ, one, doping, no, अब मैं इसको कैसे बोल रही हूँ, one, one बोला है मैंने इसको, जबकि यह start हो रहा है o से, पर इसको ज वो बोलते है one, वर, और वर किसकी sound होती है, डबलू की, यानि ये भी एक consonant sound है, इसलिए इससे पहले भी हमने a लगाया है, चाहे वो word स्टार्ट हो रहा है vowel से, पर उसमें vowel sound नहीं है, उसमें consonant sound है, तो ऐसे word से पहले हम a लगाते हैं, हम बोलेंगे इसको a one बुपी note, अब next है university, यहाँ पे भी चाहिए word स्टार्ट होता है vowel you से, पर जो sound है, वो vowel की नहीं है, हम इसको बोल रहे हैं university, तो ये consonant sound है, इसलिए हम इससे पहले use करेंगे a, a university, हम an नहीं use करेंगे, अब देखिए ये word है honest, honest, अब चाहिए ये word स्टार्ट हो रहा है, h से जो की एक consonant है, पर जो sound आ रही है, वो आ रही है o की, honest, ऐसे हम बोलते हैं इसको, honest, तो sound, vowel sound है, इसलिए इससे पहले हमने an लगाया, हम बोलेंगे he is an honest person, an लगाएंगे, इसी तरह से r, अब यहाँ पे r है, ये भी word स्टार्ट हो रहा है, एक consonant से, बड़ जो sound है, वो है एक vowel की, r, h, silent है इसलिए इससे पहले भी लगता है, an, our, तो ये था difference, consonant sounds और vowel sounds में, तो इसलिए हमेशा sounds पे ध्यान दीजेगा, letters पे ध्यान मत दीजे, sound कौन सी आ रही है, उनकी उस पे ध्यान दीजे, अब हम बात करेंगे, article the की, the is used when we mean a particular person or thing, तो जैसे कि अभी हमने पढ़ा, a और an तो, किसी particular person या किसी particular चीज के लिए use नहीं होता, हम वो in general बात कर रहे हैं उन चीजों के, पर जो the होता है, ये हमेशा किसी particular चीज, किसी particular person, किसी particular जगा, aso के लिए use होगा, यहाँ पे वो particular होती है चीज, for example, take a chair, अब यहाँ पे जब मैंने a chair बोला, तो यानि कोई भी chair, मैं किसी भी chair की बात कर रही हूँ, कोई भी chair ले लो तो, पर अगर इसी sentence को मैं बोल दूँ, take the chair lying on your left, अब यहाँ पे मैंने the chair बोला है, क्योंकि मैं refer कर रही हूँ, उस chair को जो तुम्हारी left में रखी हुरी है, तो यहाँ पे मैं एक particular chair की बात कर रही हूँ, इसलिए मैंने उससे पहले the use करा हूँ, let's see one more example, a man is waiting at the door, यानि एक आदमी door पर wait कर रहा है, अब वो आदमी कोई भी आदमी है, कोई particular आदमी की बात नहीं करी, मैं कह रही हूँ, एक आदमी wait कर रहा है door पर, जब मैंने कहा, the man you wanted to meet is waiting at the door, यानि अब मैं एक particular आदमी की बात कर रही है, वो आदमी जिससे तुम मिलना चाहते थे, वो wait कर रहा है door, ठीक है, तो the man यानि particular man की बात हो रही है, a man यानि कोई भी आदमी हो सकता है, तो यह सबसे बड़ा difference है, इन में इसे याद रखी, the is also used when we speak of a person or thing again, अब the हम जब भी use करते हैं, जब हमें उसी person या उसी चीज़ के बारे में दुबारा बात बोलनी है, जैसे की, a stranger came to house, अब यहाँ पे मैंने a stranger बोला है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी stranger है वो, ठीक है, वो हमारे घर आया, अब जब मेरे को उसी stranger के बारे में और बात करनी हैं, वो ही same stranger के बारे में और बात करनी हैं, तो फिर मैं next sentence में उसके लिए use करूंगी, the, the stranger wanted to meet my father, तो यह वाला जो stranger है, इसके लिए मैंने दुबारा बात करी है, यह उपर वाला, यह जो उपर के sentence में stranger है, same ही stranger है, कोई अलग से दूसरे आदमी की बात नहीं हो रही, अब उसी आदमी की दुबारा बात है जब मैंने करी, तो उसके लिए मैं use करूंगी, उसने मुझे एक box दिखाया, अब यहाँ पे a box है, वो box कोई भी है, कोई particular box नहीं है, पर जब मैं उस box की दुबारा बात करूंगी, तो मैं बोलूंगी, the box was full of chocolates, वो box चोकलेट से भरा हुआ था, इसका मतलब है कि उसने मुझे एक box दिखाया, और वो box चोकलेट से भरा हुआ था, तो जहाँ पे मैंने the लगाया है, क्योंकि मैं उसी box की बात कर रही है, वो box अब particular box बन गया है, ठीक है, पहले sentence में वो कोई भी box था, और जब मैंने the लगाया, तो यानि मैं particular, उसी particular box की ब with things that are one of their kind, friends हम the उन चीजों के साथ भी यूज करते हैं, जो अपनी जैसे सिर्फ एक ही होती है, जो यूनीक होती है, for example, the sun, sun जो है वो एक ही है, कोई और sun नहीं है, तो हम यूज करेंगे the sun, इसी तरह से the moon, the earth and the sky, तो इन चारों के साथ हम अमेशा the use करेंगे, क्योंकि ये एक ही है, यूनीक हैं ये सब, अब कुछ और भी चीज़े हैं, जिनके आगे हम the का use करते हैं, the is used with names of rivers, seas, oceans, mountain ranges, तो जब हम rivers की बात करेंगे, particular rivers की, seas की, oceans की और mountain ranges की, तो उनके नाम के आगे भी हम the लगाएंगे, for example, the kaveri, kaveri क्या है, river का नाम है, तो इसलिए हमने the kaveri बोला, इसी तरह से the black sea, black sea क्या है, sea है, उसका नाम है, the Indian ocean, ये भी ocean का नाम है, mountain range हिमालियास के लिए भी हम the हिमालियास use करेंगे, तो ये कुछ points हैं, जो आपको याद रखने पढ़ेंगे, इसी तरह से the is also used with names of well-known building, अब जो well-known buildings होती हैं, यानि जो जानी पहचानी जिनके बारे में सब को पता होता है, ऐसी buildings के पहले भी हमें the use करना पड़ेगा, जैसे की the gateway of India, हम सब जानते हैं, ये मुंबई में है ये gateway of India, तो उसको refer करने के लिए भी हम the gateway of India बोलेंगे, इसी तरह से जब हम ताज महल की बात करेंगे, जो आगरा में हैं, उसके लिए हम the ताज महल बोलते हैं, the red fort, जो देली में है, the is also used with names of holy books and newspapers, अब students, जब हम holy books की बात करते हैं, जैसे की गीता, कुदान, बाइबल, इन सबी ये जो holy books होती हैं, इनके लिए भी हम the use करते हैं, और newspapers, जो जाने पहचाने newspapers हैं, जैसे की statesmen, times of India, इने भी हम the statesmen, the times of India, ऐसे refer करेंगे, अब हम करेंगे एक practice exercise, fill in the blanks with a, an और the, तो यहां पर कुछ words given हैं हमें, हमें बताना हैं कि उन words से पहले a आएगा, an आएगा या द आएगा, पहला word है peer, अब देखिए peer में जो sound है, वो है consonant sound, पर, तो इस से पहले हम लगाएंगे a, a peer, next है owl, अब owl जब हम बोल रहे हैं, तो एक vowel sound आ रही है, तो इस से पहले हम लगाएंगे an, next word है duck, duck में der की sound आ रही है, जो एक consonant sound है, इसलिए हम यूज़ करेंगे a, a duck, then we have taj mahal, अब friends हमें पता है कि तो taj mahal है, it is one of its kind, वो एक ही है, तो इस से पहले हम यूज़ करेंगे the, the taj mahal, let's see the next word, onion, अब onion भी जब हम बोल रहे हैं, तो एक vowel sound आती है, तो इस लिए इस से पहले हम लगाएंगे an, an onion, aren't, इसी तरह से aren't जब हम कह रहे हैं, तो again we are having a vowel sound, aren't, तो इस लिए इस से पहले लगेगा an, अब देखें friends, earth जो है, वो एक one of its kind है, ठीक है, earth कोई दूसरी नहीं है, तो इस लिए इस से पहले हम यूज़ करेंगे the, the earth, pencil, pencil, जब मैं बोल रहे हूँ तो एक consonant sound है, तो इसलिए हम लगाएंगे a, a pencil, next word is doll, जब doll बोल रहे हैं, तो एक consonant sound आती है, ड, तो इसलिए उससे पहले यूज़ होगा a, and, and में देखिए, sound आ रही है, एक vowel की, and, तो इसलिए उससे पहले यूज़ होगा an, ear, अब जब मैं ear बोल रही हूँ, तो एक vowel sound आ रही है, तो इसलिए इससे पहले लगेगा an, tiger, देखे, consonant sound है tiger, त, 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 इसलिए हम यूज़ करेंगे, a, और tiger, तो इस तरह से हमें, sounds को देखके, consonant sound है, या vowel sound है, उसको समझके, हमें a, an यूज़ करना होता है, और अगर कोई चीज one of its kind है, तो हम यूज़ करेंगे the, fill in the blanks with a, an, और the, तो यहाँ पे अब एक sentence given है, हमें बताना है, कि उस sentence में a आएगा, an आएगा या the, पहला sentence है, yesterday we bought dash new car, तो देखें friends, यहाँ पे, कोई particular car की बात नहीं हो रही है, वो एक बस नहीं काल खरीदी है, उसने, तो यहाँ पे हम a या an में से कुछ यूज़ करेंगे, और new जो word है, उसमें consonant sound आ रही है, तो इसलिए हम a लिखेंगे, yesterday we bought a new car, next sentence, look at dash clock on the wall, अब इस sentence में देखिए, एक particular clock की बात हो रही है, कौन सी clock, जो wall पर है, इसलिए हम इससे पहले दर लगाएंगे, next, I want dash apple, अब यहाँ पे कोई भी apple, मिर को एक apple चीए, वस ये बात है, और apple जो है हमें पता है, कि उसमें vowel sound है, इसलिए हम उससे पहले an use करेंगे, I want an apple, next, dash sun gives us heat and light, अब इदर देखिए, sun के बारे में बात हो रही है, जो मैंने आपको बताया था, कि one of its kind होता है, इसलिए इससे पहले हम the लगाएंगे, the sun, I waited for you, for more than dash hour, अब फ्रेंक्स, इदर देखिए, जब हम hour बोलते हैं, तो उसमें a की sound आती है, जो एक vowel sound है, इसलिए हम इससे पहले अन लगाएंगे, I waited for you, for more than an hour, लेट सी दर नेक्स संटेंस, I bought dash umbrella yesterday, dash umbrella is made of fine silk, अब इस संटेंस में दो blanks given हैं, पहले blank को देखिए, यहाँ पे umbrella की बात हो रही है, और हमें पता है, umbrella में vowel sound है, वो vowel sound से start होता है, तो उससे पहले हम use करेंगे and, I bought an umbrella yesterday, अब जब next sentence start होता है, तो फिर से umbrella की बात हो रही है, यानि अब उसी particular umbrella की बात हो रही है, जो umbrella कल खरीदी गई थी, उसी umbrella के बारे में बोला जा रहा है, कि वो umbrella fine silk से बनी है, इसलिए मैं इस blank में umbrella के लिए the use करूँगी, ठीक है, next sentence, अब इदर सबसे पहले first blank को देखते हैं, इसमें बात कर रहे हैं एग की, जो हमें पता है एक vowel sound से start होता है, हम उससे पहले लिखेंगे and, अब next blank है, जिसके बात है mango, म की sound आ रही है, जो एक consonant sound है, इसलिए हम लिखेंगे a, she gave me an egg and a mango, अब जब एक next ये blank आता है, तो वो कह रहा है, dash egg was rotten, यानि ये इसी एक की बात कर रहा है, जो पहले sentence में एक था, अब वो particular एक की बात कर रहा है, उसी एक की, इसलिए मैं इस blank में, the लगाऊंगी, the egg was rotten, ठीक है, फिर है, but dash mango was good, अब ये mango भी ये जो पहला है, sentence में जिसके बारे में पहले बात हो चुगी है, वो mango है, तो अब ये भी particular mango हो गया है, इसलिए यहाँ पे भी the लगेगा, but the mango was good, ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिए, कि जब हम first time किसी चीज़ के बारे में बात करें हैं, तो हम the use करेंगे, next sentence, there was dash basket on the table, Dimpy took dash apple from dash basket, she ate dash apple, dash apple was sweet and juicy, अब first blank को देखते हैं, dash basket, अब ब की sound आ रही है, basket में जो एक consonant sound है, तो हम लगाएंगे, there was a basket on the table, फिर है, Dimpy took dash apple, अब देखिए, dash apple है, apple की इससे पहले बात नहीं हुई है, तो हम इसकी sound देखेंगे, जो एक bubble sound है, तो इसलिए हमने उससे पहले लगाया, an, an apple from dash basket, अब देखिए, basket फिर से आ गया है, वोई same basket है, जिसके बारे में पहले sentence में बात हो रही है, इसलिए इस वाले blank में हम यूज़ करेंगे, the, from the basket, फिर है, she ate dash apple, अब apple की बारे में भी पहले बात हो चुकी है, कि डिम्पी ने उस basket में से एक apple उठाया था, अब ये जो, ये जो apple है, इसकी बारे में दुबारा बात हो रही है, कि डिम्पी ने वो अब खा लिया है, तो इसलिए इस apple के आगे लगेगा, the, इसी तरह से जो next sentence है, उसमें भी उसी apple की बात हो रही है, तो हम लिखेंगे, the, the apple was sweet and juicy, कि वो particular apple, sweet or juicy था, तो इस तरह से हमने देखके, कि कहां पे हम use करेंगे, and और the, यह हमें so समझ के use करने होते हैं,